गर्मियों का सीज़न आते ही इमली आने लगती है और ये देखिए मैंने साल भर पहले इसे प्रिजर्व करके स्टोर करके रखा था और ये अभी भी बिल्कुल सेफ़ है, बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुई है। साल भर होने के बाद ये थोड़ी सी काली पड़ जाती है, लेकिन ख़राब बिल्कुल भी नहीं होती है। हम इसे कंटेनर में भरकर साल दो साल तक के लिए सेफ़ रख सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि इमली को कैसे प्रिजर्व कर सकते हैं। तो इस तरह से मैंने ये इमली ले लिए हैं। अभी इसके कवर वगैरह नहीं निकला है, इस तरह से रहते हैं। तो मेरी ये छोटी छोटी सी इमली है और लंबी वाली भी आती है, तो आप कोई भी इमली ले सकते हैं, खट्टी वाली इमली। और इमली के ऊपर के कवर को पहले हम निकाल देते हैं इस तरह से, हाथों की सहायता से या किसी से कूट कर भी इसे निकाल सकते हैं और पूरे कवर को निकाल कर इस तरह से साफ़ कर लेते हैं। और अब हम पहले इमली को धो लेते हैं, क्योंकि कुछ कवर निकले हुए रहते हैं तो इमली हमारी ख़राब हो जाती है, डस्ट लग जाती है, इसलिए पहले हम इसे धो लेते हैं अच्छे से। हाथों से थोड़ा सा मसल मसल कर धो लेते हैं और इसे हम क्लीन कर लेंगे। तो यहाँ हमने अच्छे से इमली को धो लिया है और एक छन्नी में इसे हम पलट लेते हैं और इसके बाद इसे हमने सुखा लिया है। कड़क धूप में इसे सुखाना है, बिल्कुल भी नमी नहीं रहना चाहिए। और अब हम इमली के सीड को निकाल लेते हैं, जो इमली को ख़राब करने की सबसे बड़ी वजह रहती है। तो पहले हम इसके सीड को निकालेंगे और छोटे से छोटे सीड को निकाल देते हैं, बड़े से बड़े जो भी सीड हैं सभी को निकाल देते हैं। और इसके ऊपर जो रेशे रहते हैं, फाइबर रहता है, उसे भी निकालते जाएंगे। ये देखिए छोटा सा एकदम बीज है, इसे भी हम निकाल लेते हैं। बीज खराब होता है, इसकी वजह से इमली हमारी ख़राब हो जाती है। बीज निकल जाएगा तो इमली हमारी ख़राब नहीं होगी। और इसी तरह से पूरी इमली के बीज को हम निकाल लेते हैं और इसके रेशे भी निकालते जाएंगे। इस तरह से मार्केट में इमली मिलती है तो वैसी कलर की रहती है, बनने के बाद ये काले कलर की हो जाती है। और मार्केट से जब हम लाते हैं तो कभी-कभी ख़राब भी रहती है, इतनी साफ़ सफाई से भी नहीं रखते, तो हम अपने घर में इस तरह से साफ़ सफाई से इमली को रख सकते हैं। साल दो साल तक के लिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी ये। इस ट्रिक से मैं आपको बताऊंगी कि ये दो साल तीन साल जितने भी साल आपको रखना है ये ख़राब नहीं होगी। और ये देख सकते हैं आप, मैं छोटे-छोटे इसके रेशे हैं उसे भी निकालती जा रही हूँ। और जब हम इमली वाली कोई डिश बनाते हैं तो उसमें हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, बस पानी में भिगा लेते हैं और इसे यूज़ कर सकते हैं आसानी से। कोई साफ़ करने की ज़रूरत नहीं थी, धोने की ज़रूरत नहीं थी, क्योंकि हमने इसे धोकर साफ़ कर कर बनाया है। और पूरी तरह से इसके बीज निकालने के बाद यहाँ देख सकते हैं इमली एकदम क्लीन हो गई है, बीज अलग हो गए हैं, रेशे भी हमने हटा दिए हैं। और ये बीज इसके बहुत काम के रहते हैं, आयुर्वेद में इसको बहुत यूज़ किया जाता है दवाई के रूप में, तो आप गूगल में जाकर देख सकते हैं इसके यूजेस क्या है। और इसके बाद अब ये पूरी तरह से साफ़ हो जाने के बाद मैं आपको बता रही हूँ कि इसे हम प्रिजर्व कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले हम इमली को छोटे-छोटे पीस में कर लेते हैं और जितने छोटे हो सकते हैं उतने छोटे कर लेते हैं। और अब हम इसमें डालेंगे नमक। ये इसे प्रिजर्व करेगा, स्टोर करेगा, ख़राब होने से बचाएगा। तो दो तीन टेबल स्पून हमने इसमें इमली में डाला है नमक। और नमक को अच्छे से मसल मसल कर इमली में पूरी तरह से चिपका देंगे। एक एक इमली में नमक लग जाना चाहिए, तभी इमली ये सेफ रहेगी, ख़राब नहीं होगी। और अच्छे से इस तरह से लगने के बाद हम इसे रखेंगे स्टोर करके किसी कंटेनर में। प्लास्टिक का हो या कांच का हो, कोई भी कंटेनर में हम इसे रख सकते हैं। सालों साल तक इमली हमारी ख़राब नहीं होगी। मार्केट में भी इसी तरह से रखा जाता है, लेकिन वो कुछ दिन रखने के बाद काली हो जाती है। तो हमारे यहाँ भी काली हो गई थी, कोई टेंशन की बात नहीं है, टेस्ट में बिल्कुल भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। नमक के कारण इमली काली हो जाती है, पर टेस्ट वैसा ही रहता है, खट्टा और टेस्टी। इस तरह से हमने भर दिया है और जो लास्ट में नमक बचा था, नमक को भी हमें इसमें भर देना है।
और भी तरीके रहते हैं इमली को प्रिजर्वेटिव करने के, जैसे कि इसका पल्प भी रखा जाता है। तो मैं अगली वीडियो में या कभी आपको बताऊँगी कि पल्प को कैसे स्टोर कर सकते हैं। तो इस तरह से आप भी अपने घर में इमली को स्टोर करके रख सकते हैं, न्यू न्यू रेसिपी बना सकते हैं, मार्केट से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ में।